On my YouTube channel creative and info hub. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हिंदी का लेसन प्लान, जो कि पूरी तरीके से 5E based lesson plan है। अगर आपको प्रीवियस फॉर्मेट में लेसन प्लान्स चाहिए तो वो ऑलरेडी चैनल पे बहुत सारे अवेलेबल हैं। फ़िलहाल ज़्यादातर मेरे व्यूअर्स की जो डिमांड थी वो 5E lesson plans की थी, जिसको ध्यान में रख के मैं अपने चैनल पे शेयर कर रही हूँ सभी सब्जेक्ट्स के 5E lesson plans. सो आज का ये जो हमारा लेसन प्लान है ये हमारे साथ शेयर किया है लताशा ने। So thank you so much Latasha for sharing your all lesson plans. Latasha ने सिर्फ हिंदी नहीं बाकी और भी सब्जेक्ट्स के लेसन प्लान हमारे साथ शेयर किए हैं, जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही जल्दी अपने इस चैनल पे। तो मेक श्योर कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि डीएलएड की जर्नी में मेरे चैनल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। सो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले आप अपनी शीट के सेंटर में लिखेंगे पाठ योजना एंड आप उसको सीरियल नंबर देंगे। उसके बाद आप लिखते हैं छात्र अध्यापिका का नाम, कक्षा, विषय, पाठ का नाम, अवधि और दिनांक। ये बेसिक डिटेल्स लिखने के बाद आप अपना लेसन प्लान का स्टार्ट करते हैं। डेट आप यहाँ पे उस दिन का लिखेंगे जिस दिन आप ये लेसन प्लान डिलीवर करोगे। तो आज की इस वीडियो में जो मैं आपके साथ ये पाठ योजना शेयर करने वाली हूँ उसका हमारा टॉपिक है सावन का गीत। क्लास सेकंड के लिए ये लेसन प्लान होने वाला है। सो देखते हैं। सबसे पहले हेडिंग देंगे अधिगम प्रतिफल, यानी कि इस टॉपिक को पढ़ाने का हमारा क्या ऑब्जेक्टिव है, उससे हमें क्या-क्या प्रतिफल यानी एज अ बेनिफिट हमें मिलने वाला है, क्या लर्निंग आउटकम्स हमारे होने वाले हैं, क्या-क्या हो सकते हैं। सो देखते हैं। फर्स्ट है विद्यार्थी कविता सुनकर उसका भावार्थ बता सकेंगे। देन सेकंड, विद्यार्थी उचित लय, गति, आरोह व अवरोह के साथ कविता का वाचन कर सकेंगे। थर्ड, विद्यार्थी कविता सुनकर भाव व्यक्त कर पाएंगे। तो ये हमारे कुछ स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स थे जो इस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेट करते हैं। उसके बाद है अधिगम उद्देश्य यानी कि लर्निंग ऑब्जेक्टिव। फर्स्ट, विद्यार्थी कविता में आए नए व कठिन शब्दों का अर्थ बता सकेंगे। नेक्स्ट है विद्यार्थी वर्षा ऋतु के सौंदर्य की अनुभूति कर सकेंगे। थर्ड, विद्यार्थी वर्षा के बारे में अपने शब्दों में वर्षा को अपने शब्दों में अभिव्यक्त कर सकेंगे, एक्सप्रेस कर सकेंगे। अधिगम उद्देश्य लिखने के बाद हम नेक्स्ट हेडिंग देंगे पूर्व ज्ञान, जिसमें हम बच्चों के पिछले ज्ञान की टेस्टिंग करते हैं कि बच्चों को इस विषय से संबंधित कितनी नॉलेज है पहले से। तो पूर्व ज्ञान में हम लिखेंगे विद्यार्थी वर्षा के बारे में कविता पढ़ी सुनी हुई है तथा उन्हें बारिश में खेलने का अनुभव भी है।
इसके बाद हम नेक्स्ट हेडिंग देंगे शिक्षण अधिगम संसाधन यानी कि रिसोर्सेज, और हम बोल सकते हैं टीएलएम। तो यहाँ पे इन्होंने यूज़ किया है पहला विद्यार्थियों के पास उपलब्ध पाठ्य पुस्तक, दूसरा बारिश का चित्र, तीसरा बारिश पर आधारित कविता। तो यहाँ पे इन्होंने एक यूट्यूब वीडियो की हेल्प ली है जिनका इन लिंक इन्होंने लिख के यहाँ पे मेंशन किया है। तो अगर आप यूट्यूब वीडियो का भी यूज़ कर रहे हैं या किसी अदर डिजिटल प्लेटफॉर्म का यूज़ कर रहे हैं तो मेक श्योर कि आप उसको भी अपने टीएलएम में मेंशन करें, क्योंकि जब आप ऑब्जर्वर आपका लेसन प्लान देखेगा तो उसको अच्छा लगेगा कि हाँ स्टूडेंट ने डिफरेंट डिफरेंट रिसोर्सेज का यूज़ किया है अपनी टीचिंग प्रैक्टिस में। इसके बाद आपको टेबल बनानी है ऐसे सुंदर सी नीट एंड क्लीन सी। तो यहाँ पे लताशा ने दोनों पेजेस जो कॉपी के दोनों पेजेस होते हैं उनको यूज़ करके ऐसे एक बड़ी सुंदर सी क्लियर टेबल बनाई है प्रेजेंटेशन के लिए। तो जिसमें देखते हैं इन्होंने किस तरीके से इसको डिवाइड किया है। तो पहला आपका कॉलम बनेगा शिक्षण बिंदु का, उसके बाद है शिक्षण विधि या फिर रणनीति, फिर है शिक्षण शिक्षण अधिगम प्रक्रिया, और फिर उसके बाद लास्ट में इन्होंने लिखा है श्याम पठ या फिर टीएलएम, जो भी ये यूज़ करेंगी। तो यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट है संकलन। प्रत्यक्ष प्रदर्शन विधि का प्रयोग करते हुए छात्र अध्यापक विद्यार्थियों के समक्ष वर्षा पर आधारित कविता यूट्यूब की सहायता से प्रस्तुत करेगा तथा बारिश का चित्र भी विद्यार्थियों के समक्ष रखेगा या उन्हें दिखाएगा। तो यहाँ पे इन्होंने बारिश का चित्र वाला जो टीएलएम है इनका, उसका यूज़ किया है, जिसको उन्होंने यहाँ पे भी ड्रॉ किया है। देन नेक्स्ट है समवेक्षण। यहाँ पे चर्चा विधि का यूज़ करते हुए छात्र अध्यापक विद्यार्थियों को वर्षा ऋतु के आगमन से मानव जीवन पर आए उत्साह के बारे में बताएंगे। विद्यार्थियों के अनुभव के आधार पर उनसे बातचीत करेगा कि जब वर्षा ऋतु आती है, मानसून स्टार्ट होता है तो क्या चेंजेस होते हैं वेदर में, किस तरीके का एनवायरनमेंट होता है, आपको कैसा लगता है, ठीक। तो ये जो जनरल बातें हैं वो टीचर अपने स्टूडेंट्स के साथ शेयर करेगा। देन नेक्स्ट है व्याख्या। गायन विधि के माध्यम से छात्र अध्यापक कविता सावन का गीत का उचित लय आरोह अवरोह के साथ वाचन करते हुए कविता का भावार्थ विद्यार्थियों को बताएंगी। यहाँ पे मैं एक छोटा सा एडिट करना चाहूँगी कि आप जब भी कोई पोएम पढ़ा रहे हैं, स्पेशली छोटी क्लासेस में, तो एटलीस्ट दो बार उसका आ, रिसाइटेशन करवाएं, उसको गाएं, बच्चों को भी पढ़वाएं ताकि बच्चे उसको समझ पाएँ। और फिर उसके बाद थर्ड टाइम में जब आप उसको रीड करवाएं तब उसका भावार्थ आप बच्चों को बताएंगे तो बच्चों को वो पोएम और भी अच्छे से समझ में आएगी। ठीक है, तो यहाँ पे नेक्स्ट टीचिंग पॉइंट उसी में कंटिन्यू करके इन्होंने लिखा है कि छात्र अध्यापिका कविता का भावार्थ बताते हुए कविता में आए कठिन शब्दों तथा नए शब्दों का अर्थ बच्चों को बताएंगी। तो यहाँ पे जो भी पोएम में डिफ़िकल्ट वर्ड्स आ रहे हैं आप उन्हें ब्लैक बोर्ड पे इस तरीके से लिखेंगे और फिर आ, उनके मीनिंग भी आप ब्लैक बोर्ड पे लिखेंगे। देन नेक्स्ट टीचिंग पॉइंट है विस्तारीकरण। प्रत्यक्ष चर्चा विधि के माध्यम से छात्र अध्यापक विद्यार्थियों को पाँच पाँच के समूह में बांटकर विद्यार्थियों को निर्देश देगा कि वे अपना अनुभव साझा करें कि वर्षा के आने पर सभी उत्साह से कैसे भर जाते हैं। सब पानी की सब तरफ पानी भर जाता है, सभी बच्चे पेड़ों पर झूला झूलते हैं। देन नेक्स्ट है हमारा मूल्यांकन। यहाँ पे प्रश्न विधि का यूज़ करते हुए छात्र अध्यापक विद्यार्थियों को कठिन शब्द से परिचित करेगा। उसके बाद नेक्स्ट आप लिखेंगे अधिगम प्रसार। यहाँ पे मूल्यांकन के बाद जो आपका प्रेजेंटेशन वाला जो टेबल है आप उसको नीचे से क्लोज कर देंगे एंड नेक्स्ट न्यू हेडिंग देंगे आप अधिगम प्रसार, जिसमें वर्षा का चित्र बनाकर अथवा वर्षा से संबंधित वस्तुओं का चित्र जैसे बादल, छाता, कागज़ की नाव आदि बनाएं। देन स्वयं मूल्यांकन। विद्यार्थियों को बारिश बहुत पसंद है तथा कक्षा में वर्षा के बारे में बहुत सी बातें साझा की। तो ये था आज का हमारा लेसन प्लान, जिसका हमारा टॉपिक था सावन का गीत क्लास सेकंड के लिए। सो मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा ये लेसन प्लान, आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर आप भी चाहते हैं अपना लेसन प्लान मेरे साथ शेयर करना तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जल्दी से जाइए इंस्टा पे फॉलो कीजिए और मुझे अपना लेसन प्लान शेयर कीजिए। So thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।